नमस्कार दोस्तों, आप लोग अक्सर हम लोगों से वीडियोस एक्सपेक्ट करते हैं कि सर बीमारियों को लेके वीडियो बनाओ, लेकिन फ़र्ज़ कीजिए कि अगर दवाइयों की वजह से आपको दिक्कत हो रही हो और आप हमारी ओपीडी में आ रहे हैं, कई बार आ रहे हैं और हमें महसूस हो रहा है कि भाई ये जो दवाइयाँ आप पहले खा चुके हैं, जो भी ट्रीटमेंट आप ले चुके हैं, इसकी वजह से ही आप ज़्यादा बीमार हैं, अदरवाइज़ आपकी बॉडी में कोई ऐसी विशेष दिक्कत नहीं है, क्योंकि रिपोर्ट्स में कुछ भी एक्स्ट्रा देखने को नहीं मिल रहा है, सिर्फ आपकी बॉडी का रेस्पॉन्स कुछ इस तरह का हो गया है कि आप दवाइयों के असर की वजह से परेशान हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम उन्हीं चीज़ों के ऊपर डिस्कस करेंगे कि भाई अगर दवाइयाँ खाने की वजह से, चाहे वो आयुर्वेदिक हो, होम्योपैथिक हो, एलोपैथिक हो, कोई भी दवा हो, अगर गलत दवा या ज़्यादा दवा खाने की वजह से आपको दिक्कत हो रही है तो ऐसे में किस तरह से हम आपकी मदद कर सकते हैं और आपको क्या करना चाहिए ऐसे में कि जिससे कि आप खुद की मदद कर पाएँ। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो मुझे सिर्फ एक थम्स अप दीजिएगा और वीडियो को जनहित में लोगों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले एक चीज़ समझ लीजिए कि भाई जब भी आप हमारी ओपीडी में आते हैं तो हमारा काम है आपकी बीमारी के हिसाब से diagnosis करना, इन्वेस्टिगेशंस कराना and as per the requirement जो भी प्रोग्नोसिस या diagnosis बन रही है उसके हिसाब से दवा देना। अब कई बार ऐसा होता है कि दवाइयाँ या तो पेशेंट एक बार डॉक्टर को दिखा लेता है और उसके बाद कई हफ्तों तक उसी पर्चे के हिसाब से दवा खाता रहता है, और या फिर कभी-कभी डॉक्टर्स भी ऐसा कर लेते हैं कि भाई पेशेंट के हित में दवाइयाँ ज़्यादा दिन खिला देते हैं, रेदर देन चूँकि एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट होती है उससे ज़्यादा खिला देते हैं। लेकिन कई बार दोनों वजह से पेशेंट्स को परेशानियाँ होने लग जाती हैं। अब भाई देखिए, आप तो मरीज़ हैं और जो डॉक्टर्स भी ये वीडियो देख रहे हैं वो भी ये जानते हैं, कहीं ना कहीं अगर आप ओवर सेंसिटिव हैं या फिर आप ज़्यादा दवाइयाँ ले चुके हैं या फिर आप self medication ज़्यादा कर चुके हैं तो फिर आपको समस्या ज़रूर होगी। अब जो लोग कहते हैं कि साहब होम्योपैथी के कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, मैं आपसे यही कहना चाहूँगा होम्योपैथी का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन भैया अगर गलत दवा ले लोगे या ज़्यादा दिन तक कोई दवा खा लोगे तो कुछ तो असर दिखाएगी। साइड इफ़ेक्ट तब नहीं होगा ना जब आपने होम्योपैथिक दवा सही तरह से ली है, सही डोसेज में ली है और सही समय पे बंद कर दी है, तो तो कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। पर ज़्यादा दिन खा ली या ज़्यादा दवा खा ली या गलत दवा खा ली तो तो दिक्कत होगी। सिमिलरली आयुर्वेदिक या एलोपैथिक मेडिसिन के साथ होता है। अगर आपने एलोपैथिक मेडिसिन, सपोज आपको जुकाम हुआ, अब आपको पता है एजिथ्रोमाइसिन सबसे पहले ले लो, एंटीबायोटिक है, खा ली, अरे भैया ज़रूरत नहीं थी फिर भी खा ली। अगर हमें हल्की सी भी जुकाम होने लग जाती है, परेशानी लग जाती है, एंटी एलर्जिक सबसे पहले हम खा लेते हैं, लो जी लीवोसिट्राजिन खा लो, पित्ती उछल गई एविल खा लो, बुखार आ गया पैरासीटामोल खा लो। अरे भैया तो कहीं ना कहीं तो दिक्कत करेगी। और जब ये सब दवाइयाँ आपको दिक्कत करती हैं तो फिर आप फिर से दोबारा डॉक्टर के पास जाते हैं कि अरे डॉक्टर साहब हमें तो ये ये परेशानियाँ हो रही हैं, और आपको तो पता नहीं कि ये परेशानी आपको केवल दवाइयों के ओवरडोज की वजह से हो रही है या फिर दवाइयों के साइड इफेक्ट की वजह से हो रही है।
लेकिन आपको उससे निजात पाना है, तो ऐसे में क्या करें? ऐसे में कुछ homeopathic medicine हैं जो कि वास्तव में आप जैसे केसेस में बहुत ज़्यादा मददगार होती हैं और हम लोग अक्सर ये काम ओपीडीज़ में करते हैं। और विश्वास मानिएगा, पेशेंट्स को केवल इसी तरह के प्रिस्क्रिप्शन से इम्प्रूवमेंट आने लग जाता है, कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। So this is the difference between a doctor and an intelligent doctor. समझ रहे हैं मेरी बात कि समझदार डॉक्टर और डॉक्टर के बीच में सिर्फ यही अंतर है। अगर आप समझदार डॉक्टर हैं तो आप समझते हैं कि भाई इन्वेस्टिगेशन में कुछ नहीं निकला, पेशेंट की हिस्ट्री ये थी, इस हिस्ट्री के हिसाब से ये दवाइयाँ खा के आया, कहीं ना कहीं इसने दवा ज़्यादा खा रखी होगी या फिर इस दवाई से उसे दिक्कत हुई है, तो उसी हिसाब से एंटीडोट करिए, उसी हिसाब से सही टाइम पे सही दवा दीजिए और सही तरह से परहेज़ बताइए। ये करना होता है आपको। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं क्या परहेज़ करना चाहिए अगर आपने ओवर मेडिकेशन ले लिया है या self medication ले लिया है। सबसे पहले तो वाटर क्वांटिटी, मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, वाटर की क्वालिटी और वाटर की क्वांटिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। टीडीएस डेढ़ सौ से दो सौ के बीच में रखिए और पानी कम से कम कोशिश करिए चौदह गिलास पानी ज़रूर पीजिए। फिर अगर आप मल्टीविटामिन गोलियां खाने की सोच रहे हैं तो कतई मत खाइए, बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इससे बेटर साढ़े सात सौ ग्राम के आसपास फ्रूट्स प्लस सैलेड लेने लग जाइए। आपकी बॉडी में एम्पल अमाउंट में मल्टीविटामिन्स प्लस जो फाइबर होता है ऑप्टिमम क्वांटिटी में पहुंचने लग जाएगा, उससे आपको इम्प्रूवमेंट आ जाएगा। तीसरा, अपने oil, oily diet, fried diet, इन सब डाइट को थोड़े दिन के लिए छोड़ दीजिए, कम लीजिए और मोटा अनाज लेना प्रेफर करिए ताकि बॉडी में एम्पल क्वांटिटी में फाइबर रहे। और लास्टली थोड़ा सा वॉक करना शुरू करिए, एक्सरसाइज करनी शुरू करिए। अगर आप इतने सिर्फ काम कर रहे हैं तो मोर देन सफिशिएंट है, आपकी बॉडी से चीज़ें अपने आप धीरे धीरे करके इम्प्रूव होने लग जाएंगी। पर फ़र्ज़ कीजिए आप ये सब काम कर रहे हैं, उसके बाद भी आपको इम्प्रूवमेंट नहीं आ रहा, किसी रिपोर्ट में कोई परेशानी नहीं आ रही, लेकिन दिक्कत फिर भी बनी हुई है, तो ऐसे में जो मैं homeopathic medicine इस वीडियो में आपको बताऊंगा ये आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगी। सबसे पहले बात करेंगे उन पेशेंट्स की जो कि ओवर सेंसिटिव हैं कि भैया ज़रा सी भी ज़्यादा एलोपैथिक दवा खा ली या फिर ज़रा सी भी एक्स्ट्रा होम्योपैथिक या एक्स्ट्रा आयुर्वेदिक कोई भी दवा एक्स्ट्रा खा ली तो समझ लो परेशानी होगी, या फिर हल्की सी भी दवा अगर गलत है या फिर कम ज़्यादा पावर की है तो हमें दिक्कत करेगी करेगी। ऐसे ओवर सेंसिटिव पेशेंट्स की दवा है पल्सेटिला। अगर आप इतने ही ओवर सेंसिटिव हैं कि आपकी बॉडी इतनी ज़्यादा सेंसिटिव हो चुकी है कि ज़रा सी भी गलत दवा बर्दाश्त नहीं होती, ज़रा सी भी ओवर मेडिकेशन बर्दाश्त नहीं होती, इन सब चीज़ों के बाद फ़ौरन पेट गड़बड़ करने लग जाता है, बेल्चिंग होने लग जाती है, मतलब डकारें ऊपर को आने लग जाती हैं, पेट फूल जाता है, एसिडिटी की शिकायत हो जाती है, हल्का सा भी कुछ खा लें बाहर का तो फिर से दिक्कत शुरू हो जाती है। और अगर हम ये सोच रहे हैं कि हम ज़्यादा परहेज़ कर लेंगे, ज़्यादा फ्रूट्स खा लेंगे, तो वो फ्रूट भी नहीं पच रहे हैं। तो ऐसी क्वान्टिटी, ऐसी जो सिचुएशन है उसमें दवा है पल्सेटिला।
अब एक दूसरी कैटेगरी के पेशेंट्स ऐसे होते हैं जहाँ पर जो लोग कॉस्मेटिक पर्पसेस की वजह से क्या करते हैं डॉक्टर से, अरे सर आपने क्रीम नहीं दी, अरे सर आपने कोई लोशन नहीं दिया, अरे आपने कोई ऑयल नहीं दिया। अब डॉक्टर ने क्रीम भी दे दी, लोशन भी दे दिया, ऑयल भी दे दिया, लगा लिया। अब उसे लगाने से क्या हुआ, reaction हो गया। ज़रूरत नहीं थी, पेशेंट की डिमांड थी, डॉक्टर ने दे दिया, अब reaction हो गया। अब भाई reaction हो गया तो अब परेशान है, अब उस reaction को दबाने के लिए फिर दूसरी दवा खाएंगे। तो ऐसे में कौन सी दवा आपको लेनी चाहिए? सल्फर। सल्फर ऐसे केसेस के लिए बहुत ही अच्छी दवा है जहां पर कॉस्मेटिक पर्पसेस के लिए कोई भी एक्सटर्नल एप्लीकेशन की दवा, चाहे वो क्रीम बेस में हो, चाहे वो जो ऑयल बेस में हो, चाहे किसी और बेस में हो, किसी भी तरह से चेहरे पर लगाने की, स्किन के ऊपर लगाने की, ट्रॉपिकल एप्लीकेशन की कोई भी दवा अगर आपने ली है और अगर उससे आपको दिक्कत हुई है तो वहाँ पर दवा है सल्फर। अब कुछ कैटेगरी के पेशेंट्स यहाँ पर स्पेशल कैटेगरी होती है। अब ये स्पेशल कैटेगरी कौन सी है कि भाई उनको दवा खाने की इच्छा करनी बिल्कुल बंद हो गई है, दवा ही नहीं खाना चाहते, खानी ही नहीं है, ज़रूरत है और उन्हें दिख रहा है कि उन्हें दिक्कत हो रही है, लेकिन अब उनकी इच्छा करनी बंद हो गई है। उनकी फैमिली परेशान है कि भैया जब दवाइयों से दिक्कत हुई है तो एक ढंग से डॉक्टर को दिखा लो और कुछ एंटीडोट ले लो, नहीं लेंगे। तो ऐसे मरीज़ को क्या दवा देनी चाहिए? ऐसे मरीज़ की दवा है आर्निका और लैकेसिस, कि जब डॉक्टर के पास जाने की इच्छा बिल्कुल ख़त्म हो जाए, बिल्कुल मन ना करे डॉक्टर के पास जाने का, दवा खाने की इच्छा ख़त्म हो जाए, लेकिन ज़रूरत हो वहाँ पर पेशेंट को दवा देने की, because बिना दवाई के पेशेंट वहाँ से रिकवर नहीं करेगा। तो ऐसी कंडीशन में the medicine is arnica and lachesis. अब जो ये अब जिस कैटेगरी के बारे में बात करने वाला हूँ, ये आप सब ने कहीं ना कहीं फेस करी होगी कि भाई ज़्यादा दवा खा ली तो या तो डायरिया हो गया या फिर कॉन्स्टिपेशन हो गया। स्पेशली जो छोटे बच्चे होते हैं, अगर ज़्यादा एंटीबायोटिक की डोज चली गई, बहुत जल्दी कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, बहुत जल्दी खाने की इच्छा ख़त्म हो जाती है, एपेटाइट लॉस हो जाती है, मुंह का टेस्ट ख़राब हो जाता है। एंड सिमिलरली एडल्ट्स के अंदर भी ऐसा ही होता है। और कुछ पेशेंट्स उसमें ऐसे होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा डायरिया हो जाता है, इतनी डायरियल कंडीशन हो जाती है, इतने लूज मोशंस होने लग जाते हैं कि मरीज़ परेशान हो जाता है और फिर कहीं जाके पाँच से छः दिन सात दिन में जाके वो चीज़ें कंट्रोल में आती हैं। और कुछ पेशेंट्स ऐसे भी हैं जिन्हें ऑल्टरनेट डायरिया कॉन्स्टिपेशन होता है, कभी डायरिया हो जाता है, कभी कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, पता ही नहीं है, दवा खाई नहीं कि अभी डायरिया हो जाएगा, अभी कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा। तो ऐसे कंडीशन में कौन सी दवा है? अगर आपको कॉन्स्टिपेशन ज़्यादा हो रहा है, पेट बिल्कुल ठस हो गया, दवा खाई है, दवा तीन दिन क्या खा ली, तीन दिन का जो डोज, जो एक आपका कोर्स था, आपने तीन दिन का कोर्स कर लिया, भैया चौथे दिन से पेट ठस, कुछ नहीं निकल रहा है बाहर, किसी भी तरह से पेट में दर्द हो रहा है, तकलीफ़ हो रही है, परेशानियां हो रही हैं, एंड पेशेंट इतना ज़्यादा तकलीफ़ में है कि वो रात में सो भी नहीं पा रहा है, एकदम उठ के बैठ जाता है और पूरी रात परेशान रहता है। सडनली सुबह जाके नींद आती है, लेकिन उसके बाद जब वो उठता है एक दो घंटे की नींद लेके तो भी दिक्कत में रहता है, एक्सट्रीमली इरिटेबल हो जाता है, चिड़चिड़ा हो जाता है, गुस्सैल हो जाता है और हर समय ऐसा मन करता है उसका चिड़चिड़ाहट में कि किसी को मार लो, पीट लो, कुछ कर लो, बस चिड़चिड़ाहट नहीं ख़त्म होती। तो मेंटल इरिटेशन भी हो रही है, फिजिकल इरिटेशन भी हो रही है, and the patient is extremely constipated, the medicine is nux vomica. अब इसका अगर उल्टा हो जाए, कि भाई पेशेंट कतई लेथार्जिक हो गया, किसी से बात करने का मन नहीं है, पड़े रहने का मन है, बिल्कुल जान नहीं है शरीर के अंदर, एक्सट्रीम डायरिया हो रहा है, भयंकर तरह से लूज मोशंस आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा लूज मोशन आ रहे हैं, लूज मोशंस दवाइयों से भी कंट्रोल नहीं हो रहे और ज़्यादा दवा खाने से बल्कि लूज मोशंस बढ़ जा रहे हैं। पेशेंट ड्रिप को पेशेंट को ड्रिप लगा दी फिर भी लूज मोशन बहुत ज़्यादा कंट्रोल में नहीं आ रहे हैं। The medicine is Aloe Socotrina. और ज़्यादा लूज मोशंस की वजह से एनल एरिया में रेडनेस हो गई है, वहाँ पे हेमरॉइड्स जो थे वो परेशान करने लग गए हैं और भी दुनिया भर की दिक्कतें हो गई हैं। तो अगर इस तरह की प्रॉब्लम्स हो रही है यहाँ पे तो मेडिसिन इज़ एलो सोकोट्रीना। तो देखिए इस वीडियो में मैंने आपको जितनी सारी दवाइयाँ बताई हैं ना, ये सारी दवाइयाँ आपके काम की हैं और अगर इन दवाइयों को आप घर में रखेंगे तो कहीं ना कहीं आपको इस सिचुएशन से बाहर निकलने में बहुत ज़्यादा मदद हो सकती है। Because once in a while जब भी आपके घर में कोई ऐसा केस हो जाएगा जहाँ पर ओवर मेडिकेशन की वजह से या self medication की वजह से या रॉन्ग प्रिस्क्रिप्शन की वजह से मरीज़ को दिक्कत होगी, तो फिर आपको भी तकलीफ़ होगी और उस समय नहीं समझ में आता है कि हम क्या करें। तो अगर आपको मेरी बात समझ में आई है, वीडियो समझ में आई है, आपको लगता है ये दवाइयाँ बेनिफिशियल हैं, तो मुझे सिर्फ एक थम्स अप ज़रूर दीजिएगा और वीडियो को जनहित में लोगों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। मेरी तरफ से नमस्कार, thank you.